नमस्कार, बहुत स्वागत है ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका Santosh Santoshi. दिनांक 13 मई आज और अभी आप जयपुर में मिल सकते हैं। जयपुर में मिलने के लिए दिए गए नंबर पर तुरंत व्हाट्सएप करें। हर रोज दोपहर 2 से 3 लाइव जुड़ते हैं, phone in live, comment in live और अपने प्रश्नों का उत्तर आप प्राप्त करते हैं। प्रिय मित्रों, 15 तारीख अर्थात परसों हम आपको वैदिक वशीकरण अनुष्ठान के लिए निमंत्रित करते हैं। वैदिक वशीकरण अनुष्ठान में भाग लेकर के आप अपने जीवन में अपने अपनों को सुधारने का प्रयास कर सकते हैं जिनके लिए आप कंसर्न हैं। अभिमंत्रित धागा भेजा जाएगा जिसका प्रयोग भेजने के बाद आपके, आप तक हम पहुंचाएंगे। तो अगर आप वैदिक वशीकरण अनुष्ठान 3 में भाग लेना चाहते हैं तो आगामी 15 मई का तारीख निर्धारित कर लीजिएगा। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र N27 media की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
ज्येष्ठ माह कृष्ण पक्ष अष्टमी और नवमी दोनों तिथियां हैं। सुबह 6:50 तक अष्टमी है, उसके बाद नवमी तिथि। चंद्रमा आज कुंभ राशि में, नक्षत्र आज का धनिष्ठा है, सुबह ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट तक। इसके बाद शतभिषा। योग रहेगा आज का ब्रह्म, तदनुसार दिनांक 13 मई दिन शनिवार। शनिवार को राहु काल का समय होता है सुबह 9 बजे से दस बजकर तीस मिनट तक। इसमें नए और शुभ काम का आरंभ शास्त्रोक्त वर्जित है। गुलिक काल का समय नोट कर लीजिएगा। गुलिक काल का समय रहेगा सुबह 6 बजे से सात बजकर तीस मिनट तक। इसमें नए और शुभ काम आप कर सकते हैं। आइए अब मेष से लेकर मीन तक पूरे दिन का हाल बताते हैं। आज की पूरे भविष्यवाणी। मेष राशि, रुके कार्यों को गति देंगे, व्यापार बहुत बेहतर चलेगा। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति आज थोड़ी सी टफ रहेगी, बॉस के साथ तू-तू मैं-मैं हो सकता है। सरकारी क्षेत्र में अनुकूलता रहेगी। पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी दिखाई देती है। दोपहर 1:30 बजे के बाद सामंजस्य बैठाने का प्रयास तेज करिएगा, लव लाइफ बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन डाइजेशन और दांत को लेकर के परेशान कर सकता है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? आज मेष राशि वाले मां दुर्गा को प्रणाम करके ओम दुम दुर्गाई नमः का 11 बार जाप करें। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत 50।
वृषभ राशि, दिनांक 13 मई। पढ़ाई की स्थिति आज बहुत अच्छी चल रही है। शिक्षा में किसी तरह का दोष दुराव नहीं है। व्यापार के लिए संघर्ष जारी रहेगा। आज रिस्क लेना भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों को दिन बेहतर करने के लिए मेहनत ज्यादा करना होगा। आज नौकरी के काम में ही कहीं बाहर यात्रा पर भेजे जा सकते हैं। सरकारी क्षेत्र में जॉब करते हैं, वृषभ राशि है तो आज थोड़ा बहुत नोक झोंक बॉस के साथ हो सकता है। वर्कलोड आपके ऊपर बहुत ज्यादा रहेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का सानिध्य आज आपके साथ बना हुआ है। लव लाइफ थोड़ा सा टफ सिचुएशन में है, अचानक से कुछ स्थितियां बिगड़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन लीवर की प्रॉब्लम कर सकता है, ध्यान दीजिएगा। आज का दिन लीवर पेशेंट्स को ध्यान देना होगा, दवाओं का समय पर सेवन करते रहें। प्रयोग क्या करना चाहिए आज वृषभ राशि वालों को? अपने कंठ पर गुलाब जल का तिलक कर लीजिएगा। यहाँ शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत सतहत्तर, सेवेंटी सेवन। मिथुन राशि, दिनांक 13 मई। शिक्षा की पूर्णता आज आपके सानिध्य में है। व्यापार बहुत अनुकूल है, बिजनेस में कोई दिक्कत नहीं। प्राइवेट सेक्टर में स्थिति आपके हाथ से बाहर जा सकती है। सरकारी क्षेत्र बेहतरीन रहेगा। दाम्पत्य जीवन को सुधारने का प्रयास करें, लेकिन लव लाइफ आपके लिए आज अलग अंदाज में शुभता देगा। स्वास्थ्य के मामले में मिथुन राशि वालों को दांत और माइग्रेन से परेशान होना होगा। प्रयोग के तौर पर मिथुन राशि वालों को आज ओम हंग हनुमतये नमः का 11 बार जाप करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत 63। कर्क राशि, मन थोड़ा बेचैन है, मानसिक अशांति रहेगी। व्यापार लेकिन अच्छा चल रहा है। बिजनेस में आपने जो रिस्क लिया है उसका रिटर्न दिखेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज स्थिति का सामना करना पड़ेगा, थोड़ा बहुत नोक झोंक रहेगा। लेन देन में ध्यान दीजिएगा। आज की स्थिति आपके लिए टफ है। सरकारी क्षेत्र बहुत बेहतर रहेगा, हर कदम पर शुभता मिलेगी। बॉस के साथ तालमेल अच्छा है। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, पत्नी का सानिध्य रहेगा। आज कर्क राशि वाली महिलाओं को थोड़ा बहुत अपने वाणी पर अंकुश रखकर पति पर ध्यान देना पड़ेगा। स्वास्थ्य, पहले लव लाइफ बात कर लें। विवाह की चर्चा आज हो सकती है। आज नए प्रपोजल पर भी विचार कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में कर्क राशि वालों को आज कमर दर्द और लीवर की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? गुलाब जल दाहिनी हथेली पर लें और अपने ऊपर छिड़काव कर लें। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत 55। सिंह राशि, दिन बहुत अनुकूल है, स्थितियां आपके पक्ष में हैं, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। व्यापार अच्छा चल रहा है, अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें। आज लेन देन सावधानी से करें।
सरकारी क्षेत्र की स्थिति में आज गजब का लाभ होने जा रहा है। प्रमोशन की स्थिति आज अच्छी रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में थोड़ा सा मानसिक तनाव रहेगा आज। माइग्रेन और दांतों से परेशान रहेंगे। लव लाइफ में आज स्थितियां सुधरने की तरफ अग्रसर हो रही हैं। कल के विवाद को आज शांत करने का प्रयास कर सकते हैं। प्रयोग क्या करना चाहिए आज सिंह राशि वालों को? आज मां दुर्गा को प्रणाम करते हुए लाल पुष्प मां के चरणों में अर्पित कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत बावन। कन्या राशि, मानसिक शांति मिल रही है, पढ़ाई में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार गजब का है, बिजनेस में खूब आगे बढ़ रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति में आज थोड़ा थोड़ा करके सुधार होगा। पश्चिम दिशा से बड़ा ऑफर आ सकता है। आज का दिन सरकारी क्षेत्र वालों के लिए परिस्थितियों को अपने पक्ष में करने का है। गवर्नमेंट सेक्टर हर कदम पर आपको शुभता दे रहा है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी का सानिध्य प्राप्त होगा। लव लाइफ थोड़ा बहुत टफ सिचुएशन में जा रहा है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन, अगर आप हेल्थ की बात करें तो घुटना और पेट की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए? आपकी राशि अगर कन्या है, आज के दिन को शुभ करने के लिए अपने कंठ पर गुलाब जल का तिलक करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। तुला राशि, दिनांक तेरह मई, दिन शनिवार। पढ़ाई नहीं हो पा रही है। आज शतभिषा नक्षत्र का चंद्रमा शनि के ही नक्षत्र में शनि के सानिध्य को प्राप्त किया है। शिक्षा प्रभावित होगी, मन चंचलता के साथ इधर उधर भटकेगा। आज लव अफेयर में अगर आप हैं तो आपका शिक्षा उसी की बलि जा रहा है। पंचम में है ना चंद्रमा तुला वालों के। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में रिस्क लेंगे आज, लाभ के अवसर बनेंगे, धन एकदम से आएगा। आज शेयर सट्टा में हंड्रेड परसेंट सफलता है। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज का दिन थोड़ा सा शांति के साथ सहनशीलता में दिखाना होगा। सरकारी क्षेत्र गजब का है, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। दाम्पत्य जीवन अनुकूलता दिखाएगा, पत्नी का सानिध्य प्राप्त होगा। लव लाइफ को लेकर के थोड़ा सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द और आंखों की समस्या दिखाता है। तुला राशि वालों को आज पेट में संबंध, पेट संबंधी भी समस्या हो सकती है, क्योंकि शतभिषा का चंद्रमा है पंचम में, पंचम भाव पेट का होता है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि तुला है? आज चंद्रमा पर ही हम आ रहे हैं। तीन पौधों में जल जो है सींच दीजिए, जल से तीन पौधों में जल डालिए। शुभ रंग आपके लिए स्लेटी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन।
चर्चा अब वृश्चिक राशि की। मानसिक शांति है, पढ़ाई बहुत अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में कोई दोष नहीं। व्यापार को लेकर के आज सजग रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति थोड़ी सी डावाडोल हो रही है, प्राइवेट सेक्टर वालों को ध्यान देना होगा। आज सरकारी क्षेत्र वृश्चिक राशि वालों को प्रमोशन की खुशखबरी मिलेगी, दिन अच्छा बीतेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी का सानिध्य प्राप्त हो रहा है। लव लाइफ में आज संबंध विच्छेद की संभावना बन रही है प्रबलता के साथ। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द और पेट की समस्या दिखाता है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि क्या है? वृश्चिक है। गुड़ और आटा मिक्स कर लें, गेहूं का आटा, और किसी कागज पे रखकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज नारंगी, ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत पचपन। धनु राशि बृहस्पति देव की राशि है, आपके तृतीयस्थ चंद्रमा का संचरण चल रहा भैया। आलस्य आएगा, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, पराक्रम से भागने का दिल करेगा। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं होगी। परिस्थितियां आपके लिए आज अनुकूल हैं, मेहनत बहुत करेंगे आज बिजनेस के बाद, बिजनेस में अगर आप हैं। धनुराशि प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को आज संवारने में आप कामयाब होंगे, किसी तरह की दिक्कत नहीं है। सरकारी क्षेत्र आपके हाथों से बाहर जाएगा, यहां समस्याएं गंभीर हो सकती हैं। दाम्पत्य जीवन जबरदस्त रहेगा, हर कदम पर शुभता है। लव लाइफ को लेकर के आज सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज डाइजेशन और पेट की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए धनुराशि वालों को? ओम गं गणपतये नमः, ग्यारह बार इसका जाप करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। मकर राशि मानसिक शांति है, द्वितीयस्थ चंद्रमा का संचरण, दिन बहुत बेहतर बीतेगा। आज गाना गाने का मन करेगा मकर राशि वालों को, घूमने टहलने का मन करेगा। परिवार में खुशी का वातावरण है आज। पढ़ाई बहुत अच्छी कर रहे हैं। व्यापार में आज संघर्ष करना पड़ेगा। बिजनेस को लेकर के आपको सजग रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर कुछ बड़ा करवा रहा है और यही आपके लिए सबसे ज्यादा अनुकूलता है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी का सानिध्य प्राप्त होगा, लेकिन लव लाइफ आपके लिए थोड़ा सा टफ सिचुएशन में जा रहा है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज डाइजेशन और किडनी की समस्या हो सकती है। आज प्रयोग के तौर पर अपने ऊपर जल का छिड़काव कर लीजिएगा। यहां सप्तमेश को हम आपके ऊपर ले आए हैं। चंद्रमा कहे तुम डाल डाल तो हम पात पात।
शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत 50। कुंभ राशि, आपकी राशि पर चंद्रमा का संचरण, षष्ठेश होकर के आना, चंद्रमा का छठे का स्वामी होकर के आपकी राशि पे आना, आपके नक्षत्र में आना, सदभिषा में आना। पढ़ाई में आज कम मन लगेगा, इधर उधर की बातें बहुत प्रभावित करेंगी। आज लेन देन को ध्यान देना होगा, मामला हाथ से बाहर जाएगा। व्यापार टफ सिचुएशन में है, कर्ज की स्थिति बढ़ सकती है, लोन आदि सैंक्शन होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए थोड़ा सा अच्छा फल दे सकता है। मेहनत से भागना भारी पड़ेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार हो रहा है। आज दाम्पत्य जीवन में किसी बाहरी तत्व का हस्तक्षेप 110% कंफर्म। लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन डाइजेशन और आंखों की समस्या हो सकता है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? आज कुंभ राशि वालों को अपने दाहिने हाथ से कच्चा दूध रखकर किसी पौधे के नीचे डालना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत 50। अंतिम राशि मीन, आपकी राशि से 12वें में चंद्रमा का संचरण है। मन बहुत भागेगा। आज किसी पुराने मित्र से मुलाकात होगी। पढ़ाई में मन कम लगेगा, लेकिन जो करेंगे वो कंक्रीट करेंगे। व्यापार अनोखा है, बिजनेस में कोई समस्या नहीं। एकादश से द्वितीय में चंद्रमा का संचरण है, पैसे का फ्लो बना रहेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज थोड़ा सा अपनी वाणी पर अंकुश रखना पड़ेगा, जुबान फिसल सकती है, क्योंकि एकादश से द्वितीय में 12वें में चंद्रमा का संचरण जुबान को फिसला देगा। सरकारी क्षेत्र में सुधार लाने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी का खूब साथ बना हुआ है। लव लाइफ आपके लिए थोड़ा सा भारी पड़ रहा है, इस पर आपको फोकस करने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज माइग्रेन और दांतों की तकलीफ हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए मीन वालों को? आज हल्दी का तिलक अपने मस्तक पर लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत 62। राशियों का हाल समझ लिया, अब आइए हम आपको बताएंगे किसका आज सिलेक्शन हो रहा है हस्तरेखा और आप। आज हस्तरेखा और आप में भाग्यशाली दर्शिका हैं मुन्नी कुमारी, बिहार से हैं। क्वेश्चन है कि जॉब कब होगी, शादी कब होगी, लव या अरेंज होगी। इनकी फोटो भी आई है और 29 वर्ष अवस्था है।
नौकरी के लिए मुन्नी कुमारी, आपके हस्तरेखाओं से मैं ये कंफर्म कर रहा हूं कि आपकी नौकरी निश्चित है। आप टीचिंग और बैंकिंग दो ही क्षेत्रों में प्रयास करिएगा, दोनों क्षेत्रों से आपके सिलेक्शन की संभावना मोर देन 90% कंफर्म है। आपने विवाह संबंधी प्रश्न भी किया है मुन्नी, मैं आपको बताना चाहूंगा कि विवाह के योग आपके द्वारा भंग किए जा चुके हैं। वैवाहिक सुख की महाअल्पता रहेगी, अर्थात अगर शादी हो भी जाती है 5-10% उम्मीद है कि विवाह हो, 90-95% उम्मीद है कि नहीं होगा। अगर शादी होती है तो वैवाहिक जीवन शून्य रहेगा, आए दिन कलह कलेश होता रहेगा, भटकाव की पूरी संभावना रहेगी आप में भी और आपके पति में भी। आप दोनों के जो संयोग दिखते हैं, शीर्ष रेखा, जीवन रेखा, हृदय रेखा और सूर्य रेखा के अंतर्गत इन समस्त रेखाओं और पर्वतों पर राहुदेव और शनिदेव का प्रभाव नकारात्मक रूप में है। लिहाजा आपके द्वारा तमाम प्रकार की गलतियां संपन्न की गई हैं जो आपको परेशान करेंगी विवाह के बाद भी। मुन्नी कुमारी जी, मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि आप पटना जब भी मैं विजिट करूं तो एक बार अपॉइंटमेंट लेकर के मिलने का प्रयास जरूर करिएगा। फिलहाल उपाय के तौर पर गौ सेवा, पूर्ण सात्विक रहना, बालों को बांध कर रखें। आपकी तस्वीर में भी मैं देख पा रहा हूं आपने बालों को खोल के रखा है, जो कि बिल्कुल उचित नहीं होता है। बालों को बांधना नितांत अनिवार्य होता है कन्याओं के लिए, जिससे भविष्य उनका उज्जवल हो और उनकी जो शक्तियां हैं वो निगेटिव वे में ना जाने पाए। तो इन चीज़ों पर आपको बहुत ध्यान देना होगा। गायत्री मंत्र का जाप आपके लिए नितांत अनिवार्य रहेगा और पूर्ण सात्विक रहिएगा। बार बार मैं कह रहा हूं, पूर्ण सात्विक रहिएगा। शनि राहु की निगेटिविटी कम होती है। आज के हस्तरेखा और आप में इतना ही। आप भी अगर अपनी हस्तरेखा भेजना चाहते हैं तो यहां तक कि हाथ की रेखाएं दोनों फोटो खींचकर, फ्लैश लाइट जलाकर, और एक अपनी फुल फोटो और अपनी एक हाफ फोटो, अपना नाम, अपनी उम्र, कहाँ से हैं आप, और अपना एक प्रश्न हमें आप इस नंबर पर जो अभी आपकी स्क्रीन पर है तुरंत व्हाट्सएप कर दीजिए। आइए आगे बढ़ते हैं, अब जानते हैं आज की सक्सेस की। तीन चुटकी आटा अपने सर से तीन बार क्लॉकवाइज दक्षिणावर्त वारिए और किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए। मंत्र बोलिएगा ओम शम शनिश्चराय नमः सात बार, और अब फिर आज के दिन का शुभारंभ करें। अब आइए जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष राशि।
थ अक्षर वृषभ, का मिथुन, ज अक्षर कर्क, गा सिंह, च अक्षर कन्या, मा तुला, ह अक्षर वृश्चिक, रा धनु, ग अक्षर मकर, सा कुंभ, या अक्षर मीन, ह। ये शुभ भाग्याक्षर चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक वाली कलम से लिखकर अपने पास रख लें। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का आयुष्मान भव। दिनांक 13 मई को पैदा हुए लोगों को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। प्रयोग रहेगा किसी 3 लोगों को पेट भर भोजन करा दीजिएगा आज। एक व्यक्ति को, पुरुष चाहे महिला, किसी को भी पांव में पहनने के लिए जूता या चप्पल दान कर दीजिएगा, उपहार दीजिएगा, नया दे दें तो सोने पे सुहागा। और 3 नीम के पौधे अपने हाथों से कहीं लगा दीजिएगा। जिसका भी आज जन्मदिन है यह उपाय हर हाल में कर ले। और जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, 2 कन्याओं में उनके विवाह में मदद कराकर किसी 3 व्यक्ति को खाना खिला दीजिए। पति पत्नी मिलकर करें, बहुत अच्छा रहेगा। तो आज के इस खास अंक में इतना ही। एक बार पुनः बता देते हैं कि आज आप डायरेक्ट हमसे जयपुर में मिल सकते हैं। कल परसों 2 दिन हम रहेंगे इंदौर में। मिलने के लिए nine nine one zero two nine one eight five zero पर तुरंत व्हाट्सएप करिएगा और दोपहर 2 बजे लाइव जुड़ना न भूलिएगा। लाइव फ्री में हम आपके फोन कॉल्स के द्वारा आपके प्रश्नों का उत्तर देते हैं। हर रोज दोपहर 2 बजे से लाइव लगातार चल रहा है विगत 13 दिनों से। आज के लिए इतना ही, हमें अनुमति दीजिएगा, अपना ख्याल रखें। नमस्कार, श्री राधे।